कि दोस्तों अब हम देखेंगे कि इंग्लिश लेंग्वेज के अंदर हम जब भी स्कूल या जब भी मैं स्कूल में था यसे में एक टीचर भी हूँ पाली की में जा जिस चाहर में रहता हूं उसका नाम पाली मारवाट आस्थान के अंदर एक छोड़ा शेयर है अब वहां प सब्जेक्ट यह वर्ब और यह अबजेक्ट दोस्तों यकीन मानिए अगर बच्चा इन तीनों की पहचान कर ले कि सब्जेक्ट क्या है वर्ब क्या है अबजेक्ट क्या है तो बच्चा मेरा ऐसा मानना है कि वो डंग से इंग्लिश को सीखने की सुरुवात कर लेगा अब क और object यानि कर्म, तो बच्चा confused होता है, तो फिर वो बच्चा क्या करता है, कि इन शब्दों की हिंदी याद करता है, क्योंकि उसके दिमाख में कहीं ने कहीं से लगता है, कि अगर मैं इन शब्द की हिंदी याद करूं, तो मैं हिंदी से इंग्लिश बना सकता हूं, तो दोस का मतलब होता है कि कोई भी इंसान कोई भी पर्सन या फिर कोई भी चीज ऐसी जो उसमें कोई काम करता है कैसे जैसे अगर मैं लिखूं कि I am writing a letter मैं लिख रहा हूँ एक पत्र दोस्तों हम सेंटेंस बनाना सीखेंगे बहुत जल्द हम सेंटेंस बनाना सीखेंगे बहुत जल्द तो इसके अंदर अभी हम बात यह नहीं करने हैं सेंटेंस कैसे बनते हैं अभी हमें सिंपल सिंपल फंडे जो इंग्लिश के हैं वो सीखन है तो इस sentence के अंदर काम कौन कर रहा है यानि मैं काम कर रहा हूं आई तो यह क्या कर लाएगा subject उसी बरकार he went to market वह गया market तो कौन गया वह गया तो इसी बरकार कुछ वर्ड होंगे यानि किसी भी वाक्य का अंदर जो काम करता है वही subject करता है subject का मतलब विशय भी होता है हम सभी जानते हैं तो अब हम देखते हैं कि subject के कितने परकार है subject को दोस्तों हम pronoun के तोर से याद करेंगे तो हमारे लिए बैतर रहेगा एक word लिख रहा हूँ यहाँ पे में pronoun यह pronoun क्या है देखिए दोस्तों फिर्मान क्या होते दोस्तों कि अवर्स नवन क्या है उते दोस्तों कि अवर्स । वर्स विच आर युजद इं पेस अ प्लेस अफ… नवन is called pronoun यानी देखे दोस्तों समझना इस चीज को जियान से में लिख तो ही यहाँ पे कि राम is my friend राम is my friend राम मेरा दोस्त है राम मेरा दोस्त है he is a doctor वह एक doctor वह एक doctor है तो दोस्तों देखना मेरा दोस्त है और वह एक doctor है तो यह वह यानी ही जो आया वह के लिए आया डिसकस करेंगे आगे कि ही कप आता है ठीक है तो जो ही आया यहाँ पे किस के लिए आया हुआ है वह आया राम के लिए तो राम क्या है एक नाम है और जो इसके स्थान पर आया वो क्या है तो नाउन है इसको इन्दिम कहते है सर्वनाम और एक वर यहाँ पे और आया होगा नाउन इसको मिन्दिम कहते हैं संग्या डॉन वरी आपको सुना यह याद निकरने हैं आपको सीफ आपकी सहुलित के इसाफ से मैंने बताया आपको अब पढ़ते हैं the words which are used ऐसे श्रब्द जो यूज किये जाते हैं in place of in place of यानि होता है के स्थान पर के स्थान पर in place of noun is called pronoun यह ऐसे शब्द जो यूज करते हैं संग्या के स्थान पर वो सर्वनाम कहलाते हैं आपको इस पर याद करना है the words which are used in place of noun is called pronoun जब आप याद करेंगे तो school level के बच्चों में हमेशा teacher से पूछते रहते हैं कि बटा बोल noun की definition बोल pronoun के बोल verb की बोल adjective की बोल adjective की बोल तो बच्चे confused होते हैं कि बोलना क्या है तो आप ये डायक याद कीजिए आप आराम से बोल पाएंगे उसके बाद उम्मीद आप समझ कहोंगे यह noun है और यह दोस्तों यह क्या है pronoun अब मुझे एक लिष्ट बनानी है और उस लिष्ट को बनाने के बाद आप इसको जाए नोट डाउन कर लो तो दोस्तों यहां पर एक प्रणौन की टेबल बना दी है और इस टेवल के अंदर हम यह सीखेंगे कि भी प्रणौन सारे क्या होते हैं यह निस सर्वनाम है ना और सब को बता है कि यह क्या होते हैं यह संग्या किस्थान पर काम अनवल सब्सक्राइब करते हैं अब दोस्तों हम अभी तक यहीं सीख रहे हैं ऐस अनि सब्जिक्ट हमारा क्या है हम इसकी बात बाद में करेंगे तो फिलाल हम यहां देखते हैं अनि हिंदी ट्रांसलिशन उनका क्या मीन है वह आगे लिखावा लेकिन उपर कुछ यह चीजें लिखिवी है अभी क्या है समझ थे इसको सब्जेक्टिव यानि यह सारे जो वर्ट है सारी यह वाले आई यह नि में वी यह नि हम यह तुम यह आप दे यह वे यह लड़के इस पुरी लिख्ट को इस पुरी टेबल को आप अपनी नोट बुक में राइट डाउन कीजिए और इसको याद करना ताकि आने वने समय में जब हम ग्रामर क्या लगले क्लासे लेंगे तो यह टेबल आपकी बहुँच ज़दा हैल्प करने वाली है अब उसके बाद इसकी करता कारक है करता कारक ठीश यह पुरा एक केस बना हुआ है एक पूरा केस है अब इसके हम बाद करते हैं यह औजल कर्म कारक हिंदी नी पड़िनी अपन चलिः आपको ने बता रहूं आपको ठीक है राकाराट क्यानिव ये जो वर्ड है हमेशा ten ज्रुण च्रुरुवाध में और ये सारी वर्ड है वर्ट है है यह संटेंज के लाश्ट में आएंगे सेंटेंज बता है आपको स're यह सारी जो है यह कहां पर आएंगे सेंटेंस के लाश्ट में इसका यूज है पैसी वह इसमें होता है जब हम पैसी वह इस पढ़ेंगे था मुझको सीखेंगे डेफिनेटली अब यहां पर एक वर्ड है पजेजिव और पजेजिव का मतलब होता संबंद संबंद बताने वा और माई का मतलब होता है मेरा अगर मैं कहूं दिस इज माई पैन यानि यह मेरा पैन है यानि इस पैन का मेरे साथ क्या संबंद हुआ माई यह मेरा है ठीक दोस्तों अगर मैं कहूं दिस इज यॉर पैन इस यॉर पैन यानि यह तुम्हारा पैन तो यानि इस पैन का तुमा आई मी माय मे मुझे मेरा वी अस अवर हम हमें हमारा यू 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 यॉ यॉर दे देर इनकी सबकी हिंदी लिखी विए आगे इंपर आप लिके इसको पढ़ना और मेरी तरह से एड़ाइज ही आपको कि आप इन वर्ड्ड को याद करिएगा यू एक पात और घान दीजिए दोस्तों यह चार जो वर्ड है यह पूरे यह कहलाते हैं प्लूरल यानि बहुवचन और यह चार जो वर्ड है यह चारों सिंगुलर यानि एक वचन अब यह कह चीज है मिलते हैं आप से अगली वीडियो में तब तक के लिए दोस्तों आपको एक काम दे रहा हूं अगर आप वास्ता में सीखना चाहते हैं तो आप इस पुरी टेबल को अच्छे डंग से याद कर लें सिंपल आप एक दम फ्लो में इसको याद करेंगे तो आराम सी याद हुपाएगा और इस सभी वर्ड के आपको हिंदी भी समझनी है दोस्तों ठीक है अब हम मिलते हैं आपसे अपनी अगली वीडियो में तब तक के लिए गुडबाए